तो आज है तीस अक्टूबर और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फटाफट उनतीस अक्टूबर के करंट अफेयर का दो मिनट में रिवीजन कर लीजिए। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में प्रीवियस मंथ से भी टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन कराऊंगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। अब चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर उनतीसवीं बेसिक मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था? बीजिंग में। और इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किए थे प्रकाश जावड़ेकर, जो कि वर्तमान में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं। मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स 2019 का खिताब किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने। ये इंग्लैंड के फार्मूला वन ड्राइवर हैं। गोल्फ टूर्नामेंट जोजो चैंपियनशिप 2019 का खिताब किसने जीता है? अमेरिका के टाइगर वुड्स ने। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री दिलीप पारिख का बिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? यह गुजरात के पूर्व सीएम थे और ये तेरहवें सीएम थे। हाल ही में इनका निधन हो गया है। पुरुष युगल वर्ग में बैडमिंटन का फ्रेंच ओपन सुपर 750 का खिताब किसने जीता है? मार्कस एफ गिदोन तथा केविन एस सुकामुल्जो की जोड़ी ने। ये जोड़ी इंडोनेशिया की है। लोनली प्लेनेट के अनुसार 2020 के लिए दुनिया का सबसे अच्छा पर्यटक स्थल के रूप में किस राज्य को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है? मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पे है। पहले स्थान पे भूटान और दूसरे स्थान पे इंग्लैंड है। बेल्जियम की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? सोफी इल्म्स। निम्न में से किस खिलाड़ी को हाल ही में Wisden India hall of fame में शामिल किया गया है? लाला अमरनाथ तथा गुंडप्पा विश्वनाथ को। ये भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं। विजडन इंडिया अल्मानेक वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का पुरस्कार किसने जीता है? जसप्रीत बुमराह तथा स्मृति मंधाना ने। कुल पांच लोगों ने यह पुरस्कार जीता है, जिसमें से दो भारतीय हैं, जसप्रीत बुमराह तथा स्मृति मंधाना। अन्य तीन कौन हैं? एक है फखर जमा, ये पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं। एक है दिमुत करुणारत्ने, ये श्रीलंका के क्रिकेटर हैं। एक है राशिद खान, ये अफगानिस्तान के क्रिकेटर हैं। क्रिकेट कंट्री पुस्तक के लेखक कौन है जिसे विजडन इंडिया वर्ष की सर्वश्रेष्ठ खिताब का पुरस्कार मिला है? प्रशांत किदाम्बी इसके लेखक हैं। अब चलिए आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, कानून मंत्रालय के नए नियम संशोधन के अनुसार कितनी उम्र से अधिक के लोग मतदान हेतु अब पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल कर सकेंगे? तो 80 वर्ष से अधिक आयु के लोग मतदान कर सकते हैं पोस्टल बैलेट के जरिए। इसके लिए हाल ही में चुनाव आयोग ने कानून मंत्रालय से सिफारिश की थी, जिसकी मंजूरी कानून मंत्रालय ने दे दी है। इसके तहत चुनाव नियम 1961 में संशोधन किया गया है। ठीक है, तो नए नियम के अनुसार 80 वर्ष से अधिक उम्र के लोग तथा दिव्यांग मतदाताओं को मतदान केंद्र पर जाने की जरूरत नहीं होगी और वे पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम लोग बात किए हैं कानून मंत्रालय का। वर्तमान में कानून मंत्री कौन है? रविशंकर प्रसाद हैं। चुनाव आयोग का भी हम लोग चर्चा किए हैं, तो एक चीज ध्यान में रखिए, वर्तमान समय में मुख्य निर्वाचन आयुक्त यानी मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? सुनील अरोड़ा हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, 31 अक्टूबर से भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति 2019 का आयोजन किया जाएगा? तो भारत और फ्रांस के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा और इस वर्ष का ये नौवां संस्करण है। ठीक है, अच्छा, इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा? राजस्थान के बीकानेर के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में 13 नवंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। अब यहां पे हम बात कर लिए भारत और फ्रांस के बीच युद्धाभ्यास का। एक पॉइंट और जानिए, इसी वर्ष जून महीने में भारत और फ्रांस के बीच गरुड़ युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया था। कहां पर? फ्रांस में ही किया गया था। और गरुड़ युद्धाभ्यास का यह कौन सा संस्करण था? छठा संस्करण था। अब एक पॉइंट और जानिए, यहां पे गरुड़ युद्धाभ्यास का आपने नाम सुना, तो एक और युद्धाभ्यास है गरुड़ शक्ति। तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में गरुड़ शक्ति युद्धाभ्यास का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष मार्च महीने में उत्तर प्रदेश के आगरा में गरुड़ शक्ति का आयोजन किया गया था। ठीक है, अब चलिए फ्रांस के बारे में जानिए। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन, प्राइम मिनिस्टर हैं एडवर्ड फिलिप, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है यूरो तथा franc. Next, rising Himachal global investor summit 2019 की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है अभिनेत्री यामी गौतम। ऑप्शन सी सही उत्तर है। इस सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में 7 से 8 नवंबर को। तो इसी समिट की ब्रांड एम्बेसडर बनी है यामी गौतम। ऑप्शन में और भी नाम दिख रहे हैं, जैसे कि दीपिका पादुकोण, ये वर्तमान समय में विस्तारा एयरलाइंस तथा तनिष्क फैशन कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर हैं। और हाल ही में भारत सरकार ने इन्हें भारत की लक्ष्मी पहल का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया है। ठीक है, तो दीपिका पादुकोण के साथ भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं पीवी सिद्धू, ये दोनों भारत की लक्ष्मी पहल की ब्रांड एम्बेसडर बनी हैं। मैरी कॉम जो कि भारत की महिला बॉक्सर हैं और 6 बार की विश्व विजेता हैं। ठीक है, ये वर्तमान समय में प्यूमा जो स्पोर्ट्स ब्रांड है उसकी और बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर हैं। वहीं आलिया भट्ट वर्तमान में नोकिया तथा उबर ईट्स की ब्रांड एम्बेसडर हैं। नेक्स्ट, किस देश के 27 सांसदों का एक प्रतिनिधि मंडल जम्मू कश्मीर की स्थिति का जायजा लेने के लिए भारत पहुंचा है? तो यूरोपीय संघ के 27 सांसद भारत आए हुए हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर है। आपको बता दें कि 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 को हटा दिया गया था, इसीलिए जम्मू कश्मीर की स्थिति का जायजा लेने के लिए यूरोपीय संघ के 27 सांसद भारत के दौरे पर आए हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी। ठीक है, यूरोपीय संघ के बारे में हम जान लेते हैं।
देखिए, यूरोपीय संघ का गठन मास्ट्रिच संधि द्वारा 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। वर्तमान में यूरोपीय यूनियन परिषद के अध्यक्ष हैं डोनाल्ड टस्क। यूरोपीय यूनियन पार्लियामेंट के अध्यक्ष हैं डेविड सैसोली। यूरोपीय यूनियन आयोग के अध्यक्ष हैं जीन क्लाउडे जंकर। और सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 28 है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने टिकट दलाली पर अंकुश लगाने हेतु किस पहल को शुरू किया है? तो हाल ही में भारतीय रेलवे ने ऑपरेशन धनुष पहल की शुरुआत की है टिकट दलाली पर रोक लगाने के लिए। ऑप्शन ए सही उत्तर है। तो जैसे कि फेस्टिव सीजन आते हैं, त्योहारों का दौर होता है, उस समय टिकट की दलाली बहुत अधिक बढ़ जाती है, उसी पर रोक लगाने के लिए भारतीय रेलवे ने ऑपरेशन धनुष शुरू किया है। कुछ दिन पहले ही आरपीएफ ने यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने जो खराब गुणवत्ता वाले पानी की बिक्री किए जाते हैं स्टेशनों पर, उस पर रोक लगाने के लिए आरपीएफ ने ऑपरेशन थर्स्ट नामक पहल की शुरुआत की है। तो इसे भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। भारतीय रेलवे के बारे में जान लीजिए। इंडियन रेलवे का गठन कब किया गया था? 1845 में। पहली बार भारत में रेल कब चली थी? अठारह सौ तिरपन में। कहां से कहां तक? मुंबई से थाने के बीच में। वर्तमान में रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? विनोद कुमार यादव। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश में कुकुर तिहार महोत्सव शुरू हुआ है? ये महोत्सव शुरू हुआ है नेपाल में। ऑप्शन बी सही उत्तर है। नेपाल का बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है ये कुकुर तिहार, बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। यहाँ पे कुकुर तिहार का मतलब होगा कुत्तों का त्यौहार, यानी कुत्तों का दिन। इस दिन क्या होता है, नेपाल के लोग जो है कुत्तों को माला पहनाते हैं, उन्हें खिलाते हैं, पिलाते हैं, ठीक है, यानी कुत्तों की पूजा की जाती है। तो यही है कुकुर तिहार। 28 अक्टूबर को शुरू हुआ है और 1 नवंबर तक इस त्यौहार का आयोजन किया जाएगा। नेपाल के बारे में जान लेते हैं। नेपाल की सीमा भारत के 5 राज्यों को छूती है: उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल तथा सिक्किम। कैपिटल है काठमांडू। सार्क जो संगठन है उसका मुख्यालय काठमांडू में ही है। वर्तमान में राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी, प्राइम मिनिस्टर हैं खड़ग प्रसाद ओली, संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत और मुद्रा का नाम है नेपाली रुपया। नेक्स्ट, हाल ही में विश्व ऑडियो विजुअल विरासत दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में यह दिवस मनाया गया 27 अक्टूबर को। हर वर्ष 27 अक्टूबर को ही ये दिवस मनाया जाता है। 2019 का विषय क्या है? Engage the past through sound and images, इस वर्ष का ये विषय है। अच्छा, इस दिवस का उद्देश्य क्या है? इस दिवस का उद्देश्य लोगों को साउंड रिकॉर्डिंग तथा ऑडियो विजुअल सामग्री आदि के संरक्षण के लिए प्रोत्साहित करना है, ठीक है। इस दिवस की शुरुआत कब की गई थी? यूनेस्को ने इस दिवस की शुरुआत 2007 में की थी।
नेक्स्ट, हाल ही में किस देश के विश्व प्रसिद्ध बागवानी विशेषज्ञ जॉन बीडल का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया? ये कहाँ के थे? कनाडा के थे जॉन बीडल। हाल ही में इनका निधन हो गया है। विश्व प्रसिद्ध बागवानी विशेषज्ञ थे। बागवानी को इंग्लिश में हॉर्टिकल्चर बोलते हैं, ठीक है। आपको बता दें कि उन्नीस सौ बेरासी में सेंट अल्बर्ट गार्डन क्लब की स्थापना की गई थी, उसके ये सह संस्थापक थे जॉन बीडल, ठीक है। अब आंसर हो गया कनाडा, इसके बारे में जान लीजिए। कनाडा की कैपिटल है ओटावा। प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडे। यहाँ की संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है कनाडियन डॉलर। जस्टिन ट्रूडो हाल ही में लगातार दूसरी बार कनाडा के प्रधानमंत्री बने हैं, ये भी ध्यान में रखिए। Next, world deaf tennis championship 2019 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? ये खिताब जीत लिए हैं भारत के पृथ्वी शेखर। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इन्होंने चेक गणराज्य के जारोस्लाव सेमेडेक को हराकर ये खिताब जीत लिया है। पृथ्वी शेखर कहाँ के हैं? तमिलनाडु के हैं। इस चैंपियनशिप में भारत की पुरुष युगल जोड़ी ने कांस्य पदक भी जीता है, प्रशांत दशरथ तथा पृथ्वी शेखर की जोड़ी ने। इस चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया था? तुर्की के एंटिया में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पैरा एथलीट आनंदन गुणशेखरन ने वुहान में आयोजित सातवें विश्व सैन्य खेलों में 100 मीटर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? इन्होंने स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जीता 100 मीटर स्पर्धा में। ऑप्शन बी सही उत्तर है। आपको बता दें कि आनंदन गुणशेखरन इस खेल में दो स्वर्ण पदक जीते, एक 100 मीटर स्पर्धा में और एक 400 मीटर स्पर्धा में, और ये दोनों स्वर्ण पदक इन्होंने I T one श्रेणी में जीता है, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिए। दो स्वर्ण पदक जीते हैं आनंदन गुणशेखरन। ये कहाँ के हैं? तमिलनाडु के हैं, ठीक है। आपको बता दें कि सातवां विश्व सैन्य खेल का आयोजन चीन के वुहान में 18 से 27 अक्टूबर के बीच में किया गया था और इस गेम का मोट्टो भी निर्धारित किया गया था। मोट्टो क्या था? मिलिट्री ग्लोरी वर्ल्ड पीस, ठीक है। हर चार साल पे इस खेल का आयोजन किया जाता है। फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए प्रीवियस मंथ से टॉप टेन करंट अफेयर का रिवीजन करा देता हूं। ये मार्च महीने का चल रहा है, पार्ट सेवन है। पहला क्वेश्चन, सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब किसने जीता? भारत ने जीता। किसको हराकर? नेपाल को हराकर। मार्च में भारत प्रशांत सहयोग पर पहली उच्च स्तरीय वार्ता का आयोजन कहां किया गया था? जकार्ता में। इसका विषय भी था, क्या था विषय? शांतिपूर्ण, समृद्ध और समावेशी क्षेत्र की ओर। पांचवां इंडियन सुपर लीग फुटबॉल 2019 का खिताब किसने जीता? बेंगलुरु एफसी ने।
फार्मूला वन ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2019 का खिताब किसने जीता? वाल्टेरी बोटास ने, ये फिनलैंड के हैं। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा जारी 2018 के लिए विश्व हवाई अड्डा यातायात रैंकिंग में सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा है? अटलांटा हार्ट्सफील्ड जैक्सन एयरपोर्ट, जो कि जॉर्जिया में है। 2019 का विंडहैम कैंपबेल पुरस्कार किसने जीता है? रघु कर्नाड ने जीता है। ये पुरस्कार यूनाइटेड किंगडम द्वारा दिया जाता है। रघु कर्नाड भारत के बहुत ही मशहूर पत्रकार तथा लेखक हैं। हैंस किलियन पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? आशीष नंदी को। यह भारत के मनोवैज्ञानिक हैं। हिंदी लेखक लीलाधर जगूड़ी को उनके किस कविता संग्रह के लिए 2018 के लिए व्यास सम्मान दिया गया है? जितने लोग उतने प्रेम के लिए। ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? पीटर तबीची को, ये केन्या के हैं। हाल ही में पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी द्वारा लॉन्च एवरी वोट काउंट्स पुस्तक के लेखक कौन है? नवीन चावला इस पुस्तक के लेखक हैं। अब चलिए पिछले वीडियो में जो क्विज किया था उसका आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, भारत का भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, फाहियान पहला चीनी यात्री था जिसने भारत का भ्रमण किया था। और ये किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। दूसरा क्वेश्चन था, रूस और फिनलैंड की सीमा रेखा का क्या नाम है? इसका भी आंसर लगभग सभी लोगों ने सही दिया था, मेन रहीम रेखा इसका नाम है। ठीक है, ऑप्शन में और भी रेखाएं हैं, इनके बारे में जान लीजिए। मैगी नॉट रेखा ये जर्मनी एवं फ्रांस को अलग करता है। हिंडनबर्ग रेखा ये जर्मनी एवं पोलैंड को अलग करता है। वहीं उनचासवीं समानांतर रेखा ये अमेरिका और कनाडा को अलग करता है। ठीक है, आपको बता दें कि एक और रेखा है अड़तीसवीं समानांतर रेखा, वो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को अलग करता है। ठीक है, अब चलिए आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस हार्मोन को फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन भी कहा जाता है?